प्लागना गलोब एक बहुत ही मैजिकल गलोब होता है आप देखने में जादू की तरह दिखता है देख सकते हैं इसमें आप लगा हुआ है हाइडनिंग इफेक्ट को देख भी सकते है और छू भी सकते हैं है ना कमाल का गलव जादू इसमें भरा हुआ है नोबेल केस जैसे नियोन और लगा हुआ हाई विल्टेज का की यहां पर देख सकते हैं जो हाई विल्टेज प्रोडियूस करता है और इसके बीच ओ बीच लगा हुआ एक एलेक्ट्रोड्स जो लाइटनिंग इफेक्ट क्रियेट करता है आज अब लिए इस प्लाजमा बोल से बहुत सारे एक् तो चलिए इसके सामने म्यूजिक चला करके देखते हैं क्या होता है मैं सबसे पहले इसमें साउंड सेंसिटिव ओन कर दे रहा हूँ साउंड सेंसिटिव ओन हो गया है इस वीडियो को लाइक कर दीजिए तो चलिए इसके सामने म्यूजिक चला करके देखते हैं इसका क्या जलक रहा है अब हम इस प्लाज्मा ग्लोब के मदद से आग लगाएंगे इसके लिए हमें चाहिए एलुमिनम फॉयल जिससे इसका स्पार्क बाहर आ जाएगा और हमें चाहिए नाइक्रो सेललोज जिसमें अच्छानक से तुरप आग लग जाता है इसमें चलिए शुरू करते हैं इस पर एलुमिनम फॉयल रखने से पहले मैं इसको आफ कर दूंगा यह मुझे सौक देदेगा इसके उपर मैं रख दे रहा हूँ नाइक्रो सेललोज और फिर देखते हैं आग लग पाता है की नहीं अब मैं इसको आउन कर रहा हूँ तिर से एक बार और करते हैं इसे इसका इसपार्क देखने के लिए हम इसके उपर पैंसिल ले जा रहा है चलिए देखते हैं कैसा निकल रहा है इसपार्क यह हाई विल्टेज प्रोडीस कर रहा है तो चलिए इसके सामने स्टीफल बॉल्व रखते हैं आप देखते हैं जल जा रहा एक नहीं वह वायरलेस ली जल जा रहा है देख सकते हैं कोई वायर कनेक्टेड नहीं है फ्रुवी जल जा रहा है यह इधर मैं जैसे ही टच कर रहा हूं तो सारा सपार्क इधर आ जा रहा है और लाइट ओफ हो जा रहा है और छोने पर देखिए फिर जलने लग रहा है यही इतना ज्यादा हाई हुल्टेज प्रूड्यूस करता है कि इसके सामने मोबाइल रखने पर अपने आप से मोबाइल काम करने लगता है बीना टच किये कोई प्रोग्राम अभी नहीं खुला हुआ है जैसे ही मैं न वह यह देखिए कैसे अपने आप से काम कर रहा है कैमरा ओन हो गया अभी केमरा ओन हो गया है रिकॉर्डिंग आउन तो चलिए इसको फोड करके देखते हैं कैसा बिहेव करता है तो फ्री अब भी नहीं पुटा अब भी नहीं पुटा अब मैं जोर से मारने वाला हूं फ्यूद देखते हैं अब वो हो इसमें का इस पार्क निकलना बंद हो गया है और गलास पूरा बिखते हैं कर चुका है मैं इसको सबसे पले कठा कर ले रहा हूं गलास को नहीं तो यह खतरनाक हो सकता है और करके अभी मैं आफ कर दिया हूं और गलास मैं सबसे पले हटा ले रहा हूं तो फाइनली मैं पूरा यहां से गलास हटा चुका हूं और इसमें से स्पार्क निकलना बंद हो चुका है लेकिन मैं फिर भी इसको टच करके नहीं देखूंगा क्योंकि मुझे जोड़ का जटका लग सकता है तो चलिए इसको स्क्रीव ड्राइबर से टच करके देखते हैं क्या होता है कर देख सकते हैं है आसा चोड़ च्छोटा सब रहो है तो चली अब देखते हम फूट गया है तो सीयफल बहुत जल जा ράग कि नहीं यह कि यहां सियफल आपा है देख सकते के सामने ले जाते ही ईओ स्फ़ाघ देख सकते हैं तो चलिए आप देखते हैं फूटने के बाद इसका साउंड सेंसर काम कर रहा है कि नहीं मैं इसका साउंड सेंसर ओन कर दे रहा हूं ऑर मैं बोल रहा हुथ हमती समय लाइक जल रहा है देख सकते हैं और इसको रखने पर वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी से तो वर्क कर रहा है और चैनल का भी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर दीजिए येस वर्किंग थैंक यू